Hello friends, कैसे हैं आप सब लोग। I hope कि आप सभी ठीक ही होंगे। आज का टॉपिक देख के तो आप लोग समझ चुके होंगे, मैं डिस्कस करने वाली हूँ Sri Dev Suman university B Ed entrance exam के कंप्लीट पैटर्न को। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोग session two thousand twenty two twenty four B Ed entrance exam Shri Dev Suman university से देना चाहते हैं तो आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि B Ed एंट्रेंस एग्जाम में आपसे कौन कौन से सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कितने मार्क्स का क्वेश्चन पेपर पूछा जाता है, क्या टाइम ड्यूरेशन रहती है, पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया इस एग्जाम में क्या रहता है, इन सभी पॉइंट्स के बारे में डिटेल से हम जानेंगे। तो इसके लिए आप वीडियो में लास्ट तक बने रहें। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको B.Ed से जुड़े हुए सभी अपडेट टाइम टू टाइम मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। तो फ्रेंड्स देखिए, इस एंट्रेंस एग्जाम में आपका एक पेपर होता है, ठीक है ना, वन डे एग्जाम है ये, ठीक है। तो पेपर इसमें रहता है टू पार्ट में डिवाइड, ठीक है, पेपर दो पार्ट में डिवाइड रहेगा लेकिन पेपर होगा एक ही, ठीक है, जो बी वन और बी टू पार्ट में डिवाइड रहता है, ठीक है। बी वन पार्ट में आपसे दो सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें आपकी जनरल नॉलेज यानी कि जी के और दूसरा आपसे लैंग्वेज टेस्ट से जुड़े हुए क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है ना। और लैंग्वेज टेस्ट में भी आपके पास चॉइस होती है, आपका अगर हिंदी लैंग्वेज अच्छा है तो आप हिंदी का एग्जाम दे सकते हैं और अगर आपका इंग्लिश लैंग्वेज अच्छा है आप इंग्लिश लैंग्वेज का एग्जाम दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपको जिस भी सब्जेक्ट में लगता है हम अच्छा स्कोर गेन कर सकते हैं, इन दोनों में से, हिंदी और इंग्लिश में से, आप उस लैंग्वेज का एग्जाम इसके लिए दे सकते हैं। जी के और लैंग्वेज टेस्ट से जुड़े हुए क्वेश्चंस पूछे जाएंगे आपसे बी वन पेपर में, और बी टू पेपर में आपसे जनरल इंटेलिजेंस यानी कि सामान्य अभियोग्यता जिसे हिंदी में बोला जाता है उससे जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाएंगे बी टू पेपर में। और बी टू में जो आपका सेकंड पार्ट होगा, ठीक है ना, सेकंड जो सब्जेक्ट है वो है स्पेसिफिक एप्टीट्यूड टेस्ट, यानी कि आप जिस भी स्ट्रीम से, अगर आपने जैसे बी ए किया है तो आपसे आर्ट स्ट्रीम से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जैसे हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी, ठीक है ना, पॉलिटिकल साइंस, इन सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अगर आपने बी एस सी किया है तो आपसे साइंस जैसे फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, इन सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और अगर आप बी कॉम कर चुके हैं, आपने बी कॉम किया हुआ है, कॉमर्स ग्रुप के स्टूडेंट हैं, तो कॉमर्स से जुड़े हुए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो फ्रेंड्स सब्जेक्ट के रिगार्डिंग तो डाउट आप सभी का क्लियर हो चुका होगा। अब देखिए बी वन पार्ट में जो आपके सब्जेक्ट हैं, जी के से देखिए नंबर ऑफ क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे जी के से, और लैंग्वेज टेस्ट से भी आपसे फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो दोनों ही सब्जेक्ट से आपसे फिफ्टी फिफ्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें देखिए ईच क्वेश्चन जो है टू मार्क्स का होगा, ठीक है। तो मतलब सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर जो आपसे पूछा जाएगा वो जी के से पूछा जाएगा और सौ नंबर का क्वेश्चन पेपर पूछा जाएगा लैंग्वेज से, ठीक है। तो मतलब आपका जो बी वन पेपर है इसमें टोटल आपसे हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। जो तो दो सौ मार्क्स का होगा आपका बी वन पेपर।
ठीक है ना। ये आप सभी को क्लियर हो चुका होगा। इसी तरीके से देखिए जो बी टू पेपर है जिसमें आपसे जनरल इंटेलिजेंस से पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सेकंड है देखिए स्पेसिफिक एप्टीट्यूड टेस्ट यानी कि सब्जेक्टिव, जिस भी ग्रुप के आप हैं, आर्ट, कॉमर्स, साइंस, ठीक है ना, उससे आपसे पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे। ये क्वेश्चन भी देखिए ईच क्वेश्चन टू मार्क्स का है, तो हंड्रेड मार्क्स का आपका हो जाएगा जनरल इंटेलिजेंस से क्वेश्चन पेपर और हंड्रेड मार्क्स का हो जाएगा स्पेसिफिक एप्टीट्यूड से क्वेश्चन पेपर, ठीक है। तो बी टू पेपर में भी देखिए हंड्रेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है, जो टू हंड्रेड मार्क्स के होंगे। तो देखिए B one paper plus B two paper, ठीक है ना, दो सौ नंबर का होगा बी वन और दो सौ नंबर का होगा बी टू पेपर, तो ऑल ओवर जो क्वेश्चन पेपर आपका होगा चार सौ मार्क्स का होगा। अब देखिए फ्रेंड्स, B.Ed एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई करने के लिए भी पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया होता है, ठीक है ना। जनरल कैटेगरी और ओ बी सी कैटेगरी के अगर आप कैंडिडेट हैं तो बी वन पेपर में, ठीक है ना, इन दोनों सब्जेक्ट में मिला के आपको अस्सी मार्क्स लाने कंपलसरी हैं, ठीक है, जनरल और ओ बी सी कैटेगरी के कैंडिडेट्स को, किसमें, बी वन पेपर में, ठीक है। इसी तरीके से बी टू पेपर में भी अस्सी मार्क्स लाने कंपलसरी है। इसमें देखिए बी वन में और बी टू में दोनों में ही दो दो सब्जेक्ट के रिगार्डिंग क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, तो दोनों में मिला के देखिए आपको अस्सी अस्सी नंबर लाने हैं, यानी कि टोटल एक सौ साठ नंबर लाने होंगे पास होने के लिए। ये सिर्फ क्वालिफाइंग क्राइटेरिया है, ठीक है ना। इसमें ऐसा नहीं है कि आप एक सौ साठ नंबर ले आए तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा, ये सिर्फ पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है। अगर आप एक सौ साठ मार्क्स भी ले आते हैं तो आप किसी भी प्राइवेट कॉलेज से B.Ed कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए S C, S T and physically handicap जो कैंडिडेट हैं उनको इस एंट्रेंस एग्जाम में चौवन मार्क्स लाने कंपलसरी है बी वन पेपर में, और बी टू पेपर में भी चौवन मार्क्स लाने कंपलसरी है, यानी कि दोनों पेपर को मिला के आपको एक सौ आठ नंबर लाने कंपलसरी हैं, ठीक है ना। ये सिर्फ पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है, ये कंफ्यूजन आपको बिल्कुल नहीं होना चाहिए कि हमको कितने नंबर लेके आने हैं। तो फ्रेंड्स ये तो सिर्फ पासिंग मार्क्स का क्राइटेरिया है। काफ़ी सारे मेरे व्यूअर्स पूछते हैं कि कितने मार्क्स लाएं कि गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए, तो देखिए ये आपकी मेहनत पर डिपेंड करता है। आप जितना अच्छा स्कोर लाएंगे, आप चार सौ में से तीन सौ अस्सी लाइए, तीन सौ नब्बे लाइए, है ना, आप जितना अच्छा स्कोर गेन करेंगे उतने ही ज़्यादा चांस होंगे गवर्नमेंट कॉलेज मिलने के। अब देखिए नेक्स्ट इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है टाइम ड्यूरेशन है, ठीक है। तो बी वन पार्ट को सॉल्व करने के लिए आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाता है, ठीक है ना, वन एंड हाफ आवर्स की टाइमिंग दी जाती है आपको बी वन को सॉल्व करने के लिए, और बी टू पेपर को सॉल्व करने के लिए भी आपको डेढ़ घंटे का समय दिया जाता है, यानी कि जो टोटल टाइम ड्यूरेशन रहती है वो थ्री आवर्स की रहती है, ठीक है। तीन घंटे का समय होता है बी वन और बी टू पेपर को सॉल्व करने के लिए। और मेरी माने तो फ्रेंड्स देखिए मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के बेसिस पे बताऊं तो आपको बी वन पेपर को सॉल्व करने में ज़्यादा से ज़्यादा वन आवर का टाइम लगेगा, ठीक है ना। तो आपके पास टाइम बच जाएगा, आपके पास जो टाइम बचेगा वो बी टू पेपर में आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि देखिए बी टू पेपर में आपसे जनरल इंटेलिजेंस से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सबसे ज़्यादा टाइम आपका वहीं पर लगता है।
अब देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्या B.Ed एंट्रेंस एग्जाम में नेगेटिव मार्किंग होती है या फिर नहीं होती है। तो देखिए B.Ed एंट्रेंस एग्जाम में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है ना, नो नेगेटिव मार्किंग है, कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है, लेकिन मेहनत जरूर करिए, ठीक है ना। आप ऐसा ना सोचें कि हम तुक्के लगा लेंगे, अच्छा स्कोर गेन कर लेंगे, ऐसा नहीं होता है। मेहनत तो हर किसी को करनी पड़ती है, आप लोग मेहनत कीजिए। आप सभी के लिए जल्द ही मैं सीरीज स्टार्ट कर दूंगी, तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि जैसे ही मैं वीडियोस अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल सके। I hope कि आप सभी को Shri Dev Suman university B Ed entrance exam के रिगार्डिंग कंप्लीट इन्फॉर्मेशन मिल चुकी होगी इस वीडियो में। अगर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, वहां पर अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। Thanks for watching.